बात करते हैं हम उस बैठक की जो आज की सबसे बड़ी हेडलाइन होने वाली थी। वो कौन सी बैठक? इंडिया ब्लॉक के सीनियर लीडर्स की बैठक हुई, वर्चुअली हुई, और ये उस वक्त हो रही है जब एनएसी यानी कि कांग्रेस के नेशनल अलायंस कमेटी की लगातार सीट शेयरिंग को लेकर अलग-अलग राज्यों की बैठक चल रही है। बिहार को लेकर आए, पंजाब, दिल्ली, गुजरात, झारखंड को लेकर भी बैठक हुई है। यानी कि इस पूरे दौर में स्टॉक ऑफ द सिचुएशन लेने के लिए सीनियर लीडर्स जो हैं इंडिया अलायंस के, वो एक साथ वर्चुअली जुड़े। अब कौन लोग थे इसमें? मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस के अध्यक्ष तो थे ही, इसके साथ अरविंद केजरीवाल, शरद पवार एनसीपी से, डीएमके से एमके स्टालिन, और इसके साथ साथ सीपीआई से डी राजा, सीपीएम से सीताराम येचुरी, ये तमाम नेता थे। लेकिन नेता कौन गायब दिखे? ममता बनर्जी, तृणमूल कांग्रेस की सुप्रीमो, बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी आज की बैठक में नहीं थी। कहा जा रहा था कि उनके पहले से, क्योंकि वो मुख्यमंत्री हैं तो कई सारे अपने एक शेड्यूल होता है, प्रोग्राम होता है, उनके लिए मुश्किल था इतने शॉर्ट नोटिस पे ये टॉप लीडरशिप वाली बैठक में शामिल होना, इसलिए वो शामिल नहीं हुई। लेकिन अंदर खाने से ये भी इंडिकेशन दिया जा रहा है कि अधीर रंजन चौधरी जिस तरह से बयानबाजी कर रहे हैं बंगाल में, ये तृणमूल कांग्रेस को भा नहीं रहा है। जिस तरह से अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि एक्शन लेना चाहिए वहां की सरकार के खिलाफ, ये तृणमूल कांग्रेस को नागवार गुजरा है। तो क्या मीटिंग में ममता बनर्जी का नहीं आना इन बातों से जोड़ के देखा जा सकता है, एक सवाल है। खैर, ममता बनर्जी नहीं आई, अखिलेश यादव भी नहीं थे आज की बैठक में। आ, क्या जो पार्टी ऑर्गेनाइजेशनल बैठक थी उसकी वजह से वो इसमें शामिल नहीं हो पाई, एक सवाल है। उद्धव ठाकरे नहीं थे आज की इस बैठक में, लेकिन उद्धव ठाकरे की तरफ से सूत्र ये कह रहे हैं, जो इंडिया अलायंस के सूत्र हैं वो ये कह रहे हैं कि उद्धव ठाकरे नहीं थे, किसी और नेता को अपॉइंट किया गया था, वो भी ट्रैवल कर रहे थे, इसलिए उन्होंने अपनी तरफ से सहमति जताई थी कि आज की बैठक में जो तय होगा उस पे हमारी तरफ से आप ग्रीन सिग्नल माने। अब तय क्या हुआ? बहुत बड़ी डेवलपमेंट आज की बैठक में हुई है। क्या है वो डेवलपमेंट? कन्वीनर और चेयरपर्सन, इसको लेकर बड़ी चर्चाएं चल रही हैं। इंडिया अलायंस में इतना बड़ा गुट बना है, इतना बड़ा गठबंधन है विपक्ष का, कौन है इसका सबसे सीनियर मोस्ट लीडर, कौन फिक्स करेगा रिस्पॉन्सिबिलिटी, कौन लगाएगा ड्यूटी, ये सवाल उठते रहते हैं। और नीतीश कुमार का नाम इन्हीं सवालों के बाद आता है, जवाब के तौर पर या सवाल के तौर पर। अब हुआ क्या, सूत्रों की अगर हम माने तो उनका कहना है कि आज की बैठक में, इंडिया अलायंस की बैठक में दो पदों के बनाने को लेकर चर्चा हुई, एक आम सहमति बनी, कन्वीनर की पोस्ट और चेयरपर्सन की पोस्ट। सूत्र ये कह रहे हैं कि कन्वीनर की जो चेयरपर्सन की पोस्ट है, क्योंकि कांग्रेस सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी है, इसलिए चेयरपर्सन की पोस्ट कांग्रेस पार्टी को जाना चाहिए और मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम चेयरपर्सन की पोस्ट के लिए प्रपोज किया गया, जिसको लेके एक लार्जर कंसेंसस नेताओं में देखने को मिला।
कन्वीनर की पोस्ट के लिए एक नॉन कांग्रेसी नेता का नाम प्रपोज करने की बात आई और फिर नीतीश कुमार का नाम प्रपोज किया गया। हालांकि अब सूत्र ये दावा कर रहे हैं कि नीतीश कुमार ने और जदयू की तरफ से ललन सिंह ने ये बात कही कि नीतीश कुमार को किसी भी पोस्ट की अभिलाषा नहीं है और कोई एस्पिरेशन नहीं है। वो चाहते हैं कि seat sharing formula, seat sharing pact को जल्द से जल्द सील कर दिया जाए ताकि पार्टियां ग्राउंड पे, उनका काडर ग्राउंड पे काम करता हुआ दिखाई दे। तो ये दो बड़ी बातें हुई। चेयरपर्सन कन्वीनर की पोस्ट के गठन को लेकर कंसेंसस है, लेकिन अभी इंडिया अलायंस के जो सीनियर लीडर्स हैं वो ममता बनर्जी और अखिलेश यादव से इस मुद्दे पर बातचीत करेंगे, उसके बाद ही कोई आधिकारिक फैसला लिया जाएगा। यानी कि चर्चा हुई है, कंसेंसस है, लेकिन फैसला नहीं हुआ है कि इंडिया अलायंस का कन्वीनर चेयरपर्सन कौन-कौन नियुक्त किया जा रहा है। नाम दो, दो हैं, दोनों पे सहमति दिख रहे हैं। नीतीश कुमार वहां पे जरूर ये कह रहे हैं कि, या उनके पार्टी के नेता ये कह रहे हैं कि भैया किसी पोस्ट की उनको दरकार नहीं है, सीट शेयरिंग पे फोकस किया जाए। एक और बात सूत्रों के हवाले से आ रही है कि राहुल गांधी की जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा है या भारत जोड़ो 2.0 है, उसमें जहां जहां इंडिया अलायंस है, जहां जहां विपक्ष का गठबंधन हुआ है, मणिपुर से लेके मुंबई तक ये यात्रा जाना, आ, को जाना है और आ, इसमें आप मान लीजिए 6000 किलोमीटर से लंबी ये यात्रा है, तो कांग्रेस की तरफ से सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है, बात प्रपोज की गई कि जहां जो है नेता, वो पार्टी जहां जो रीजनल पार्टी मजबूत है उसका काडर वहां आए, नेता अपनी अवेलेबिलिटी के हिसाब से आए, ताकि इंडिया ब्लॉक इकट्ठा कितना स्ट्रांग है ये ग्राउंड पे एक, एक पिक्चर क्लियर हो और वो दिखेगा और उससे नैरेटिव डेवलप होगा। ये बात कही जा रही है कि कांग्रेस तरफ से, कांग्रेस की तरफ से एक आधिकारिक जो इनविटेशन है वो इंडिया ब्लॉक के तमाम नेताओं को, घटक दलों को दिया जाएगा जिन जिन राज्यों से ये मार्च होकर गुजरेगी। इसके बाद एक बहुत अहम बात और हुई है आज की बैठक में, वो थी हेमंत सोरेन ने जब ये कहा, सूत्रों के हवाले से फिर ये खबर आ रही है कि हेमंत सोरेन ने ये बात उठाई कि अधीर रंजन चौधरी जिस तरह से बयानबाजी कर रहे हैं ममता बनर्जी और तृणमूल कांग्रेस के खिलाफ, उससे बचना चाहिए, इस तरह की बयानबाजी से नुकसान होता है। कुल मिलाकर ये एक मैसेज देने की कोशिश की गई कि जनता के बीच ऐसी राय ना बने कि इंडिया ब्लॉक के अंदर कोई रिफ्ट है, कोई डिवीजन है, कोई डिफरेंसेस है और रीजनल नेताओं के ऊपर भी कहीं ना कहीं लगाम लगाने की जरूरत है अगर उससे इंडिया ब्लॉक गठबंधन पर कहीं चोट पहुंचती हुई दिख रही है। तो ये तो हो गई बड़ी बैठक की बात। इसके साथ साथ आज झारखंड के की जो पार्टियां हैं, झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस के एनएसी की बैठक हुई है, वहां भी ये इंडिकेशन आ रहा है कि इस चीजें पॉजिटिव चल रही हैं। अगली बैठक अगले हफ्ते होनी है और कहीं ना कहीं सीट शेयरिंग को लेके एक एक सीट आइडेंटिफाई किया गया है। ये अब बातचीत चल रही है किस सीट पे कौन जीत सकता है, इस पे चर्चा हो रही है। और अगले हफ्ते जब दूसरी बैठक हो, होगी तो संभवतः सीट शेयरिंग के फॉर्मूले को तय कर लिया जाएगा। और कुछ और छोटे-छोटे सवाल हैं कि अगर आरजेडी कोई सीट मांग रही है तो किसके कोटे से जाएगा, लेफ्ट यानी कि सीपीआई एमएल जो माले है झारखंड में, वो अगर किसी सीट पे दावेदारी कर रहा है तो वो किसके कोटे से जाएगा। ये कुछ और सवाल हैं जिनको दूसरी मीटिंग में तय कर लिया जाएगा। तो कुल मिलाकर आज दो बड़ी डेवलपमेंट्स आप कह सकते हैं चुनाव 2024 के लोकसभा चुनावों के मद्देनजर कि पहली बार इंडिया गठबंधन बनने के बाद आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से मिले, पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी से मिले और कहीं ना कहीं मुस्कुराते हुए जब अरविंद केजरीवाल निकले तो लगता है कि सब कुछ बैठक में सही डायरेक्शन में चला है, पॉजिटिव रहा है। और इसके साथ साथ ये नई चर्चा कि मल्लिकार्जुन खड़गे को इंडिया का चेयरपर्सन बनाया जाए और नीतीश कुमार को कन्वीनर बनाया जाए। अब ये आने वाले दिनों में ही पता चलेगा कि क्या दोनों नेता इन पोस्ट पर पदभार संभालने के लिए अग्री करते हैं या नहीं, या फिर कोई नया पेंच फंसता है तृणमूल की तरफ से, सपा की तरफ से। ये आने वाले कुछ दिनों में संभवतः स्पष्ट हो जाएगा।